प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय गणित अध्याय दो एक चर वाले रैखिक समीकरण कार्य पुस्तिका के प्रश्नों को हल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल को देख रहे हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास का पहला जो प्रश्न है वो है, तुमने समीकरण के बारे में पढ़ा है, इनमें से कौन से समीकरण है उन पर सही का निशान लगाओ। तो प्यारे बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ, समीकरण जो होता है उसमें हम क्या करेंगे, ऐसे लिख सकते हैं जैसे तुम्हारे भाई की आयु तुमसे पाँच वर्ष बड़ी है। मान लो तुम्हारी एक्स है और तुमसे पाँच वर्ष बड़ी है, ठीक है, और बराबर कितनी आती है, जैसे बारह वर्ष आती है। तो x यानी तुम्हारा मान कितना है, तुम्हारी आयु कितनी है, सात है, सात में पाँच जोड़ेंगे बारह। तो इस तरीके से समीकरण होती है, वो एक रैखिक समीकरण होती है जिसमें तुम्हारी x मान लो, x में पाँच जोड़ा कितनी आई बारह, तो x का अगर मान निकालेंगे तो तुम्हारी आयु कितनी आ जाएगी सात, यानी इसमें बराबर का चिन्ह यहाँ पर होगा, वो किसी के बराबर होगी। तो आप पहली जो समीकरण देख सकते हो इसमें x जमा पाँच बराबर सात है, तो ये एक समीकरण है। दूसरी में भी देखो ये किसी के बराबर है, दो बटा तीन वाई जमा एक पाँच बटा तीन, तो यहाँ पर ये भी समीकरण है। अब तीसरी समीकरण इसके अंदर देखो, इसमें कहाँ कोई बराबर का चिन्ह है क्या, नहीं है, तो ये एक व्यंजक है सिर्फ। तो आगे वाले में भी आप देख सकते हो इसमें भी बराबर का चिन्ह नहीं है, ये भी एक व्यंजक है। इससे आगे भी आप देख सकते हो इसमें भी बराबर का चिन्ह नहीं है, तो ये एक व्यंजक है। तो क्या लिखेंगे, इनमें से कौन से समीकरण नहीं है, तो नहीं वाले बताने हैं, तो तीन नहीं है, चार नहीं है और पाँच नहीं है। यही बताओ कि समीकरण क्यों नहीं है, क्योंकि क्योंकि ये किसी के बराबर नहीं है, किसी के बराबर नहीं है, ठीक है। तो इसका कारण ये हो सक हो गया। और आगे ये भी लिख सकते हैं, ये व्यंजक हैं, ये सिर्फ व्यंजक हैं, ठीक है। आगे तुम भी समीकरण लिखो, तुम भी पांच समीकरण लिखो। तो प्यारे बच्चों आप कोई भी पांच समीकरण लिख सकते हो, जैसे x जमा एक बराबर चार पहला, और दूसरा अगर आप लिखो तो लिख लो दो वाई जमा तीन बराबर छः, और तीसरा अगर आपको लिखना हो तो जैसे z जमा चार बराबर दस। चौथा अगर आपको लिखना हो तो आप लिख सकते हो जैसे तीन वाई जमा एक बराबर नौ।
तो इसी तरीके से पांचवा भी आप लिख सकते हो, x जमा सात बराबर दस। तो मैंने यहाँ पर पांच समीकरण लिखे हैं, आप भी ज़रूरी नहीं है यही समीकरण लिखो, आप अपने हिसाब से अपने समीकरण लिख सकते हो। ठीक है, आगे है प्रश्न नंबर तीन, चित्र में संतुलित तराजू दिखाई गई इसे देखो। चित्र में संतुलित तराजू दिखाई गई इसे देखो, बायां पलड़ा दायां पलड़ा, बायां में x जमा दो है और इधर आठ है। इसका मतलब क्या है, चूंकि दोनों पलड़े बराबर हैं तो x जमा दो बराबर किसके, आठ के, सही लिखा हुआ है। आगे देखो x का मान क्या है, तो प्यारे बच्चों x का मान मैं यहाँ निकाल के आपको दिखा देता हूँ। x जमा दो बराबर आठ था। अब इस दो को इधर ले जाओ, दो अगर बराबर से इधर से उधर जाएगा, अगर प्लस का है तो माइनस का होगा, माइनस का है तो प्लस का होगा, यानी चिन्ह बदलेंगे उसके। आठ में से इधर गया दो, तो x बराबर कितना आ गया छः। तो x का मान कितना है छः, छः में दो जोड़ो आठ, इधर भी आठ, तभी बराबर था। दो में क्या जोड़े कि इनमें आठ मिले, तो कितना जोड़े छः, अतः x का मान कितना है छः है। यदि बाएं पलड़े में निम्न भार रखने पर तराजू संतुलित है तो समीकरण बनाओ, x का मान क्या होगा। तो समीकरण आपको बनाना है निम्न भार रखने पर, यदि बाएं पलड़े में निम्न भार रखने पर तराजू संतुलित हो तो समीकरण बनाओ, x का मान क्या होगा। तो यहाँ हमें देखो, यदि बाएं पलड़े में निम्न भार रखने पर तराजू संतुलित हो तो समीकरण बनाओ और x का मान निकालो। तो ये इस तरीके से देखो, यहाँ पर वो जो समीकरण था वो हमारे पास x प्लस दो था बराबर वहाँ आठ था, यहाँ पे हमें क्या लिखना है बारह, और x का मान बताना है। x का मान कितना आएगा यहाँ पर, तो दस आएगा। कितना आएगा दस। इसी प्रकार से आठ x जमा दो बराबर अठारह, तो x का मान बताना है यहाँ पर, तो कितने में जोड़ेंगे तो सोलह, सोलह में दो जोड़ेंगे कितने आएगा अठारह आएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर x जमा दो बराबर कितना तेरह, तो यहाँ पर कितना है x का मान ग्यारह है। तो यहाँ पर ये थोड़ा मिसप्रिंट है, यदि बाएं पलड़े में निम्न भार रखने पर तराजू संतुलित है तो समीकरण बनाओ, तो यहाँ पर बाएं के बजाय दायां पलड़ा आना चाहिए, ठीक, ठीक है, दाएं पलड़े के आंसर ये आने चाहिए थे। ठीक है, तो हम इस तरीके से इसको कर लेंगे। आगे नीचे दिए गए समीकरणों में दी y जमा चार बराबर आठ है तो y का मान निकालो। तो मैंने आपको करके बताया था पहले, इस ऐसे इसको हल कर लेंगे। y जमा चार बराबर आठ, तो y बराबर आठ, चार को इधर ले जाएंगे चार, माइनस का हो जाएगा, आठ में से चार गया चार, उसी प्रकार से चार में चार जोड़ के देखो कितना आता है आठ, तो y का मान कितना आएगा चार। ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर क्या भर देंगे चार भर देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। यदि आठ जमा जेड बराबर अठारह हो तो जेड का मान क्या होगा, आप सीधा भी देख सकते हो, जेड में कितना जोड़ें यानी आठ में कितना जोड़ें, अठारह आए तो दस, और वैसे निकालना चाहो तो देखो आठ जमा जेड बराबर अठारह, ये आठ इधर जाएगा तो जेड बराबर क्या हो जाएगा अठारह, प्लस का आठ है तो इधर जाके किस का माइनस का, तो कितना आया देखो दस ही आया ना। उस तरीके से भी आप निकाल सकते हो। आगे है यदि x जमा एक बटा तीन बराबर दो, तो x का मान इसको इस तरीके से निकाल देते हैं, x जमा एक बटा तीन बराबर दो बटा तीन, तो अब ये इधर जाएगा दो बटा तीन, ये माइनस का एक बटा तीन हो जाएगा। अगर हर बराबर हो तो सीधा ही कट जाता है, दो में से एक गया एक, तो क्या आ जाएगा एक बटा तीन, तो इस आंसर क्या आ जाएगा तीसरे का आंसर एक बटा तीन आ जाएगा। इसी प्रकार से चौथा जो है, चौथे में क्या है देखो m जमा एक बटा तीन बराबर पाँच बटा तीन, तो m बराबर पाँच बटा तीन और ये एक बटा तीन इधर लेके जाएंगे माइनस का एक बटा तीन आ जाएगा। तो अगर हर बराबर है तीन लघुत्तम आ जाएगा, पाँच में से एक गया चार, सीधा ही चार, इसका आंसर क्या आ जाएगा चार बटे तीन आ जाएगा। पांचवें का देखो x जमा बारह बराबर बीस, तो x में बारह जोड़ने पर बीस आता है, तो x का मान क्या हो सकता है आठ हो सकता है। आप सीधा भी लिख सकते हो बारह आठ बीस। आगे है रामू के पास कुछ कंचे हैं, इनमें से उसने बीस कंचे अपने भाई को दे दिए। अब रामू के पास पचास कंचे बाकी रह गए। बताओ रामू के पास शुरुआत में कितने कंचे थे? तो रामू के पास कुछ कंचे हैं, उनमें से बीस कंचे अपने भाई को दे दिए। अब रामू के पास पचास कंचे बाकी रह गए। बताओ रामू के पास कितने कंचे थे? तो रामू के पास एक्स कंचे थे, घटा में बीस उसने भाई को दे दिए, बाकी कितने रह गए बीस। तो यहाँ पर हम किस संख्या में से बीस घटाने पर पचास मिलेगा? तो x का मान निकालना है, तो ये यहाँ पर बराबर का निशान आएगा। तो क्या देखो x माइनस बीस बराबर पचास बच रहे हैं, तो x का मान अगर निकालना है तो पचास, ये बीस इधर जाएगा प्लस का बीस हो जाएगा, तो x का मान कितना आया सत्तर। सत्तर में से बीस घटाने पर पचास बच रहे हैं, इसका मतलब रामू के पास शुरुआत में कितने कंचे थे सत्तर कंचे थे। तो यही यहाँ पर इसने निकाला है। तो इस तरीके से हम भी निकाल सकते हैं। आगे है अब इन्हें इसी प्रकार से हल करें तो बिल्कुल कर सकते हैं। X बराबर तीन इधर ले जाएंगे तो किसका हो जाएगा प्लस का, तो x बराबर सात और तीन कितना हो गया दस। इसको भी हल करना है ऐसे, x बराबर पाँच बटे दो, माइनस का एक बटा दो इधर जाएगा तो प्लस का एक बटा दो, हर बराबर है तो हर को ऐसे ही लिख लो, पाँच और एक छः सीधा ही जुड़ जाएगा, दो एकम दो, दो तीन छः कट गया, तो x का मान कितना आ गया तीन आ गया। तो इसी तरीके से आगे को हल करें हम आगे वाले को, तो यहाँ पर देखो y बराबर तीन दशमलव पाँच है, ये इधर जाएगा प्लस का दो दशमलव पाँच हो जाएगा। अब पाँच में से पाँच दस जुड़ गया, पाँच और पाँच दस, दशमलव एक अस्सी लगी तीन दो पाँच और एक छः, यानी छः दशमलव जीरो यानी उत्तर छः।
इसी प्रकार से इसमें देखो x बराबर इधर पाँच दशमलव दो है, ये इधर जाएगा प्लस का एक दशमलव दो हो गया, तो दशमलव के बाद वाले जोड़ो दो और दो चार दशमलव, दशमलव से पहले वाले पाँच और एक छः, छः दशमलव चार आ गया। आगे वाले में देखो इसमें x बराबर सत्रह, तेरह इधर जाएगा प्लस का हो गया, कितना हो गया देखो सात और तीन दस, ये तेरह है और दो और एक तीन तीस, आंसर कितना आ गया तीस आ गया। इस तरीके से हम इसको हल कर सकते हैं। आगे देखो रीता की माँ, रीता की माँ की उम्र उससे तीन गुना है, रीता की उम्र बारह वर्ष है तो माँ की उम्र कितनी है? तो यहाँ देखो रीता की उम्र बारह वर्ष है, माँ की उम्र एक्स वर्ष है, तो माँ की उस उम्र रीता से तीन गुना अर्थात एक्स बराबर बारह गुणा तीन छत्तीस वर्ष होगी, तो एक्स बराबर छत्तीस, माँ की उम्र कितनी वर्ष होगी छत्तीस वर्ष हो गई। रीता की माँ उससे तीन गुना है तो रीता की उम्र बारह वर्ष है तो माँ की उम्र कितनी होगी बिल्कुल निकाल सकते हैं, तीन गुना है उससे तो बारह तीन छत्तीस, तो एक्स का मान कितना आ गया छत्तीस वर्ष आ गया। तो ये तो बिल्कुल आसान था। आगे है और छठा, रामू के जन्मदिन पर उस की कक्षा में टॉफियाँ बांटनी थी, यदि उसके पास जितनी टॉफियाँ उनकी आधी पचास है तो बताओ उसके पास कितनी टॉफियाँ थी। मान लो उसके पास एक्स टॉफी थी, उसकी आधी करें तो कितना आता है पचास, अर्थात एक्स बटा दो बराबर पचास, तो एक्स बटा दो बराबर कितना आता है पचास। अगर हम इसको हल करेंगे तो ये दो भाग में है, बटा में मतलब भाग में है, दूसरी तरफ जाएगा तो क्या होगा गुणा में हो गया, तो x बराबर कितना आ गया पचास दूनी सौ, कितनी टॉफियाँ थी उसके पास सौ टॉफियाँ थी, तो x बराबर पचास आ गया। अब इन्हें भी हल करें तो मैंने आपको बताया था अगर कोई संख्या इधर भाग में इधर जाएगी गुणा में होगी, तो इधर जाके देखो इधर तीन भाग में है तो इधर जाके गुणा में होगी, तो x का मान तीस तीन नब्बे। इसी प्रकार यहाँ पर देखो बीस बटा तीन और ये तीन इधर जाएगा तो गुणा में होगा, तीन से तीन कैंसिल हो गया, x बराबर कितना आ गया बीस आ गया। ठीक है, यहाँ पर भी अठारह इधर जाएगा तो इधर जाके गुणा में होगा, तो भाग में है नौ गुणा अठारह, तो ये अगर हम करेंगे तो इसका आंसर इतना आ जाएगा एक सौ बासठ। आगे चौथे में अगर z का मान निकालें तो तीन दशमलव सात गुणा में एक दशमलव दो जाके गुणा में हो जाएगा, आप इनकी गुणा कर लेना। गुणा अगर हम करें तो गुणा कर बारह और सैंतीस की गुणा करके दो अंकों से पहले दशमलव लगा लेना। तो आगे है इसका लास्ट जो है, इसको अगर हम कर, हल करें तो तीन सौ दो बटा पाँच, ये इधर जाएगा एक सौ दो क्या हो जाएगा गुणा में हो जाएगा, एक सौ दो गुणा में हो जाएगी, तो तीन सौ दो और एक सौ दो के गुणा कर लेंगे बटा पाँच, इतना आंसर इसका आ जाएगा। ठीक है, आप कर सकते हैं ऐसा। किसी संख्या को तीन से भाग देने पर बारह प्राप्त होता है, संख्या ज्ञात करो। तो माना संख्या x है, किसी तीन में से भाग देने पर हमें प्राप्त होता है एक्स बटा तीन, एक्स को तीन से भाग दिया तो बराबर कितना है बारह, समीकरण यह बन गया। तो अभी देखो बारह और ये तीन इधर जाएगा तो गुणा में होगा, तो x का मान कितना आ गया बारह तीन छत्तीस। आगे ममता की उम्र एक्स वर्ष है, उसके पिता की उम्र उससे पाँच गुना, यदि उसके पिता पैंतीस वर्ष के हैं तो ममता की उम्र बताओ। तो ममता की उम्र मान लो एक्स वर्ष, पिता की उम्र एक्स गुणा पाँच यानी पाँच एक्स, उसे पाँच गुणी है और दे रखी है कितनी पैंतीस, तो पाँच एक्स बराबर क्या रखेंगे पाँच एक्स बराबर पैंतीस। अब पाँच के पाँच जो एक्स के साथ गुणा में है दूसरी तरफ जाएगा तो क्या होगा भाग में होगा, नीचे जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच साता पैंतीस। तो ममता की उम्र कितनी वर्ष है सात वर्ष, तो यहाँ पर देखो सात वर्ष आई हुई है। इन्हें भी हल करो तो यहाँ पर मैंने बताया था कोई संख्या इधर से उधर जाएगी, अगर गुणा में है तो भाग में होगी, तो x बराबर क्या होगा छत्तीस बटे में चार आएगी, चार निम छत्तीस, x का मान नौ। यहाँ पर x बराबर पाँच बटे दो, अगर गुणा में है तो भाग में होगी, मतलब इधर जाके पलट जाएगी, तो दो ऊपर चला जाएगा, नीचे वाली ऊपर चली जाएगी, ऊपर वाली नीचे आ जाएगी, तो दो से दो कैंसिल, x का मान कितना आ गया पाँच। यहाँ पर भी x बराबर सौ बटा दो कितना पचास, तो यहाँ पर x बराबर एक सौ पाँच बटे सात, सात से काटेंगे पंद्रह पर कट गया तो x का मान कितना आ गया पंद्रह। तो इस तरीके से हम इनको हल कर सकते हैं। आगे है यहाँ पर भी x का मान अगर निकालें पच्चीस दशमलव पाँच बटे में क्या आ जाएगा एक दशमलव पाँच। अब दशमलव के बाद एक अंक इसमें, एक अंक इसमें, दशमलव के बाद मतलब अंक है ही नहीं, तो यहाँ पर हम इनको काट सकते हैं। पाँच तीय पंद्रह, पाँच पाँच पच्चीस और पाँच एकम पाँच, फिर ये कट जाएगा तीन एकम तीन, तीन सत्रह पर कट गया तो x का मान कितना आ गया सत्रह आ गया। ठीक है, आगे हम कल करेंगे। तो प्यारे बच्चों आज हमने जो आठ सवाल हल किए, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। आगे हम कल करेंगे। धन्यवाद।